Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Social School. इस वीडियो में class 11 political science के स्टूडेंट्स के लिए जो एडिशनल टॉपिक्स का सिलसिला चल रहा है, उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए पॉलिटिकल थ्योरी बुक का चैप्टर 4 जो आपका justice, justice चैप्टर में जो एडिशनल टॉपिक है Different Dimensions of Justice, उसे पढ़ने वाले हैं। देखो, have a look on the chapter. मैं उम्मीद करता हूं हमने चैप्टर कंप्लीट कर लिया, अपने एंड पे चैप्टर पढ़ लिया है। तो चैप्टर पढ़ने के बाद में जो एडिशनल टॉपिक्स हैं, तो जैसे चैप्टर 2 में आपने जो एडिशनल टॉपिक पढ़ा लिबर्टी वर्सेस फ्रीडम वाला, वैसे ही चैप्टर 4 में आपका एडिशनल टॉपिक क्या दिया है, Different Dimensions of Justice. यहाँ पे जो टॉपिक है तो ऐसे टॉपिक में कोई बहुत बड़ी, आ, कह सकते हैं बात नहीं है। सिंपल सी चीज है कि आपने जो justice चैप्टर पढ़ा तो justice क्या है, न्याय क्या है, सवाल यह है। तो न्याय, न्याय की अगर हम बात करें ना, तो न्याय सीमित नहीं है सिर्फ वहां तक कि हाँ क्या है कि राजा ने सुना दिया, प्रजा को बोल दिया कि ये सही है ये गलत है। न्याय जो है उससे भी बढ़कर होता है। तो उसमें क्या है कि जो अलग-अलग डायमेंशंस है justice के, कि justice सोशल स्फीयर में होना चाहिए, इकोनॉमिक स्फीयर में, पॉलिटिकल स्फीयर में, हर स्फीयर में हर दृष्टिकोण से न्याय मिलना चाहिए। तो वो जो Different Dimensions हैं वो क्या-क्या है वो हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे, ठीक है। तो till now we have try to understand what the term justice means. Chapter में आपने justice शब्द को समझा, और जब justice शब्द को समझ लिया तो we need to know different dimensions of justice which may help us in establishing a just society. तो एक जस्ट सोसाइटी बनाने में justice को और कॉम्प्रिहेंसिवली समझना होगा, अलग-अलग डायमेंशंस justice के समझना होगा। तो here we will try to understand these dimensions in some detail, और इन डायमेंशंस को हम कुछ डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। तो जैसे legal justice, political justice, social justice, economic justice, ये क्या होता है, ये सारा सब कुछ हम आपको बताएंगे कि लीगल justice क्या है, पॉलिटिकल justice क्या है, सोशल justice क्या है, इकोनॉमिक justice क्या है, इन सारी चीजों पे हम, अ, प्रकाश डालेंगे। फाइन, एक एक से स्टार्ट करते हैं। लीगल justice, लीगल justice तो देखो the word itself is carrying the meaning legal. तो लीगल मतलब क्या है, यहाँ पे आप जैसे देख रहे हैं तो वही, हाँ जो आप समझ रहे हो ना कि कोर्ट, कचहरी, जज साहब और जज साहब के साथ साथ में वकील, ये सभी लोग जो है वो लीगल justice का पार्ट हो जाएंगे। तो it is a narrow concept of justice which is associated with legal system and legal procedure existing in a society. तो एक सोसाइटी में जो लीगल सिस्टम, एक लीगल, आ, कह सकते हैं पूरा का पूरा क्या है, एक लीगल प्रोसीजर जो एग्जिस्ट करता है, फाइन, जहां पे हम क्या करते हैं कि ऐसा बोलते हैं ना सी you in court. तो अब सी you in court मतलब क्या कि कोर्ट में देखने में लोग अच्छे लगते हैं क्या? नहीं, कोर्ट में देखने में लोग अच्छे नहीं लगते, लेकिन क्या है कोर्ट में लोगों का विश्वास है कि वहां से उन्हें न्याय मिलेगा, वहां पे उन्हें लीगल justice मिलेगा, समझ रहे हो? तो नैरो कंसेप्ट ऑफ justice है, मतलब ब्रॉडली justice का मतलब ये नहीं कि सिर्फ जो न्याय कोर्ट ने दे दिया वही न्याय होता है, लेकिन क्या होता है जब एक लीगल सिस्टम, लीगल प्रोसीजर को फॉलो करते हैं जो एक सोसाइटी में, अ, एग्जिस्ट कर रहा है, तो उस हिसाब से आपको क्या देखने को मिलता है, लीगल justice देखने को मिलता है। समझ गए, ये लीगल justice हो गया। तो the court of law interprets the law and applies it after hearing the partners involved in a dispute. अब कोई पहुंच गया कि जज साहब इनने मेरी मुर्गी का अंडा चुरा लिया है, ठीक है। तो अब क्या है, एक जिसके ऊपर आरोप लगा कि तुमने चुराया, दूसरा जो बोल रहा है कि मेरी मुर्गी थी, मेरी मुर्गी थी तो अंडा मेरे पास होना चाहिए था। तो अब इन दोनों पार्टनर्स जो है, मतलब दो, जो दो लोग कंट्रोवर्सीज में इंक्लूडेड, उन दोनों को जैसा बिठाते हैं, अच्छा बताओ क्या समस्या है, और फिर जो न्याय सुनाते हैं, तो उस तरह का सिस्टम जो रहता है वो लीगल justice का पार्ट होता है, ठीक है। तो इट इन्वॉल्व्स कि both the parties will be there and the court will interpret the law, कि कानून क्या कहता है, कानून क्या कहता है उस हिसाब से फिर कौन बताता है, ये कानून वाले लोग बताते हैं। कानून वाले लोग कौन होते हैं, तो कानून वाले लोग में जैसे जजेस हो गए, ये सभी लोग, फाइन। तो here justice is what administered by the court of law and interpretation of जज is considered to be the embodiment of justice. तो यहाँ पे justice क्या है, justice यानी कि यहाँ पे न्याय वो है कि जो संविधान में लिखा है और उस संविधान में जो लिखी हुई बातें हैं, जो चीजें हैं, उसको कैसे इंटरप्रेट किया जा रहा है, उसको कैसे बताया जा रहा है, किसके द्वारा, उसे कैसे बताया जा रहा है, जजेस के द्वारा, उसे कैसे बताया जा रहा है, कोर्ट के द्वारा, fine, that is the part of legal justice, वो लीगल justice का पार्ट है, फाइन। तो वो लीगल justice का पार्ट है, ये लीगल justice हो गया। उसके बाद में आती है अगली चीज, political justice. What do you understand by political justice? देखो पॉलिटिकल justice में क्या है, तो राजनीतिक रूप से न्याय क्या होगा, तो हर एक इंसान के पास में पूरी पूरी आजादी हो कि वो अपना वोट दे सके और उस चीज की आजादी हो कि वो खुद भी वोट ले सके, मतलब चुनाव लड़ सके। सिंपल सी चीज है। आज मैं तुम्हें पूरे बॉलीवुड से बता दूंगा कि कहां कैसे क्या हो रहा है। तो जैसे अगर आपने राजनीति मूवी देखी होगी तो क्या है, डेमोक्रेटिक सोसाइटी में पॉलिटिकल justice क्या होता है, providing the equal political rights. तो जो एक समय पे वोटर था वो एक समय पे लीडर भी बन सकता है, that is the political justice, simple सी चीज है। तो यहां पे पॉलिटिकल justice क्या है, तो एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी जहां पे इक्वल पॉलिटिकल राइट्स हो, वो पॉलिटिकल justice हो गया। Political justice stand for free and fair participation of people in political sphere. Political sphere मतलब क्या है, राजनीतिक क्षेत्र में हर इंसान के पास में पूरी पूरी आजादी हो, फाइन, पूरी पूरी आजादी हो कि वो अपने आप को रिप्रेजेंट कर सके और रिप्रेजेंट करवा सके, वो चीज पॉलिटिकल justice का पार्ट होगा। और उस पॉलिटिकल justice में आप देखोगे तो एसेंस क्या पता है, यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी होना चाहिए। मतलब हर वो इंसान जो अडल्ट है उस कंट्री की हिसाब से, मतलब 18 साल 21 साल जो भी उस कंट्री में माना जाता है, तो वो यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी का पार्ट होगा, जहां पे हर वो इंसान जो अडल्ट होगा, ही और she should be able to vote, ठीक है, अपना पॉलिटिकल एक्सप्रेशन वो एक्सप्रेस कर पाए, वो पॉलिटिकल justice का पार्ट होगा। Equality of opportunity in getting elected and holding public offices, चुनने के साथ साथ चुन जाने का भी अधिकार होना चाहिए, ठीक है। तो equality of opportunity in getting elected and in holding public offices, freedom of expression and association are important pillars of political justice. तो फ्रीडम ऑफ क्या क्या देखने को मिल रहा है आपको यहाँ पे कि freedom of expression and association are important pillars of political justice. Political justice के ये इंपॉर्टेंट पिलर्स है कि आप जो फील कर रहे हो आप उसे एक्सप्रेस कर पाओ, वो चीज क्लियर हो रहा है, और वो उसके लिए आप अपने आप को इलेक्ट करवाओ या फिर इलेक्ट करो, दैट इज द थिंग। तो कुल मिला के राजनीतिक क्षेत्र में आपको जब आजादी मिलेगी तो वो पॉलिटिकल justice का पार्ट कहलाएगा। फाइन। पॉलिटिकल justice के बाद में क्या है, सोशल justice.
सोशल justice क्या कहता है? सोशल justice मतलब क्या है कि Social Science में नंबर सबको बराबर आना चाहिए। सोशल justice नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मतलब सामाजिक रूप से किसी भी प्रकार का भेदभाव ना हो, वो धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, रंग के आधार पर, किसी भी आधार पर भेदभाव ना होना चाहिए। हर मायने में क्या होना चाहिए, इंसान को इक्वालिटी मिलना चाहिए, वो सोशल justice हो गया, सिंपल। तो देखो यहाँ पे क्या, तो it means to end all type of social inequalities and to provide proper opportunity to every citizen in every sphere of life. तो जीवन के हर हिस्से में हर, हर एक सिटीजन को जब आप क्या दे रहे हैं, किसी भी प्रकार की इनइक्वालिटी को खत्म करते हुए जब समानताएं दे रहे हो तो वो सोशल justice होगा। To develop her his personality to ensure equality of law, prohibition of discrimination, social security, provision of equal political rights. ठीक है, इक्वल पॉलिटिकल राइट्स प्रोवाइड करना, किसी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन ना हो, सोशल सिक्योरिटी हो, ये सारी चीजों पे फोकस किया जाता है तो वो सोशल justice कहलाता है। ठीक है, इन सारी चीजों पे जब फोकस किया जाएगा तो वो सोशल justice कहलाएगा। समझ गए? सामाजिक रूप से समानता होना, सिंपल सी चीज है। देखो शब्द अपने आप में पर्याप्त एक्सप्लेनेशन नहीं चाहिए, और ये पिक्चर्स आपको मतलब रिकॉल करने में मदद करेगी। सोशल justice क्या है? कचरा भी खेलेगा हमारे साथ, समझ में आ गया? तो वो क्या है, वो सोशल justice का पार्ट था कि जहां पे आप क्या कर रहे हैं, इंश्योर कर रहे हैं कि कोई भी कास्ट के बेसिस पे किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन ना हो, समझ रहे हो वो चीज। तो the concept of social justice is based on belief that the human beings are equal and no discrimination should be made on the ground of race, religion, caste, gender and place of birth. Social justice किस मायने पर निर्धारित किया जाता है वो, ठीक है, किन पिलर्स पर बेस्ड है कि इंडिविजुअल्स आर इक्वल तो there should be no discrimination in any form, वो सोशल justice का पार्ट हो जाएगा। ठीक है, वो सोशल justice का। And at last economic justice. अब देखो क्या है, अर्थ जो होता है ना, अर्थ जीवन के लिए अनिवार्य है। अर्थ यानी क्या होता है, अर्थ यानी कि मॉनेटरी सेटिस्फेक्शन आदमी का होना चाहिए। मॉनेटरी सेटिस्फेक्शन मतलब क्या है, क्योंकि लाइफ आप देखोगे तो उस तरह से चलती है, पैसा सब कुछ नहीं है लेकिन पैसा फिर भी बहुत कुछ है। क्यों? क्योंकि इंसान के जीवन यापन के लिए तो पैसा चाहिए रहेगा ना उसे। अब जब पैसा चाहिए रहेगा तो उस पैसे को कमाने का अपॉर्चुनिटी भी तो होना चाहिए। कैसे पैसे को कमाने की अपॉर्चुनिटी? तो मेहनत करे, वो मेहनत करे पैसा कमाएगा, मेहनत भी करे लेकिन उसके पास काम भी तो होना चाहिए। तो इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करना ही इकोनॉमिक justice है कि इकोनॉमिक justice यानी कि कोई भी अर्थ से वंचित ना रह जाए। अर्थ यानी कि वेल्थ जो है, तो वेल्थ से कोई भी क्या है डिप्राइव ना रह जाए, तो वो इकोनॉमिक justice के पार्ट में आएगा। तो it means to provide equal opportunities to everyone to earn her his livelihood, मतलब कि वो अपने खुद के लिए लाइवलीहुड अर्न कर सके। ठीक है, मतलब अपने जीवन यापन के लिए वो इंसान काम कर सके और उसे काम करने की आजादी हो, उसे काम करने की अपॉर्चुनिटीज हो, और जिससे वो जब काम करे तो उसे एक वैल्यू अर्न कर पाए, वो जिससे अपना लाइवलीहुड मतलब सस्टेनेंस हो पाए उसका, तो वो क्या हो जाएगा, वो इकोनॉमिक justice का पार्ट हो जाएगा, समझे। तो it also means to help such people who are not able to work and earn their livelihood. तो जो लोग काम नहीं कर पा रहे, जिनके पास काम नहीं है, उन लोगों को काम दे दो, इकोनॉमिक justice हो गया, फाइन। तो the basic need of every person such as food, cloth, shelter and education should be fulfilled. तो रोटी, कपड़ा, मकान और शिक्षा, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगी, ये बेसिक नीड्स हो जाएंगी। और इन बेसिक नीड्स को पूरा करने में जब आप मदद करते हो इंडिविजुअल्स को, जैसे आप देखते हैं ना कि सरकार क्यों पीडीएस सिस्टम चलाती है, सरकार क्यों सरकारी स्कूल चलाती है, सरकार क्यों प्रधानमंत्री आवास योजना जैसी योजनाएं लेके आती है, ताकि वो रोटी, कपड़ा, मकान, शिक्षा, ये जो बेसिक नीड्स है, ठीक है, which are the part of economic justice, which are very important for the human beings to survive, ठीक है, those things can be fulfilled and economic justice can be established in the society. Topic क्या है हमारा? टॉपिक जैसे अगर आप देखोगे तो हमारा एडिशनल टॉपिक क्या कहता है, Different Dimensions of Justice. तो Different Dimensions of Justice की जब हम बात करते हैं तो Different Dimensions of Justice ऐसे ही मिलेंगे आपको कि अलग-अलग मायने में कहां कैसे किस प्रकार से न्याय होना चाहिए, समझ गए, वो चीज है। तो it stands for by assuring adequate means of livelihood to all, by making provisions for equal pay for equal work, fair distribution of resources, equal economic opportunities to all etcetera. तो आप इकोनॉमिक justice कैसे आप लोगों के ऊपर जा जाके दस दस रुपए के नोट चिपका दोगे? नहीं, इकोनॉमिक justice आप ऐसे इंश्योर कर पाओगे, मतलब जहां पे आप adequate means of livelihood ensure कर रहे हो, ठीक है, ताकि क्या हो, लोगों को इक्वल पे मिले फॉर इक्वल वर्क, सब काम कर रहे हैं तो सबको काम में बराबर बराबर क्या मिले, पेमेंट मिले। फेयर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज होना चाहिए, ऐसा नहीं कि कुछ लोगों के पास रिसोर्सेज बहुत ज्यादा है, कुछ स्टेट्स में कुछ रीजन्स में रिसोर्सेज ज्यादा है, कुछ रीजन्स जो है दे आर डिप्राइव्ड, ऐसा भी ना हो। Fine, equal economic opportunities to all, हर इंसान के पास में इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज बराबर समान रूप से हो, तो all these things are included in economic justice. Fine, तो अब ये मैंने आपको बता दिया, जैसे आपने देखा होगा क्या कि काम तो इन्हें भी मिलना चाहिए, अब तो एक तो एक्सपर्ट था जिसमें, ठीक है, तो वो इकोनॉमिक justice का पार्ट होगा कि there should be opportunities to work and to earn the livelihood for oneself. Fine, तो while the concept of political justice is closely linked with the idea ideals of liberty, अब आपको यहां पे कनेक्ट करना होगा। आइडियल्स ऑफ लिबर्टी मतलब क्या हो रहा है कि जैसे लिबर्टी की बात कर रहे हो, आजादी, ठीक है, तो पॉलिटिकल justice एक तरह की आजादी देता है कि आप आजाद हैं अपने लीडर को चूज करने के लिए, आप आजाद हैं खुद अपने आप को लीडर बनाने के लिए। तो देखो Different Dimensions of Justice आपने यहां देखा, चैप्टर टू रिकॉल करो लिबर्टी वाला, लिबर्टी में आपने देखा कि लिबर्टी, फ्रीडम, ये क्या सारी चीजें होती है, तो आपको अब एसोसिएट करना होगा कि political justice is more associated with liberty, ठीक है। वहीं पे आप देखोगे इकोनॉमिक और लीगल justice जो है तो it is associated with equality, ठीक है, इक्वालिटी समानता होना चाहिए। इकोनॉमिक justice की बात कर रहे हैं, लीगल justice की बात कर रहे हैं, तो ये it is more associated with किससे, इक्वालिटी से कि हाँ इक्वालिटी, इक्वालिटी मतलब ऐसे बोलते हैं ना कि इक्वालिटी की झलक दिख रही है इसमें, किसमें? लीगल justice में, किस कोर्ट जो होता है कॉन्स्टिट्यूशन सबको समान रूप से ट्रीट कर रहा है। इकोनॉमिक justice जो हो गया तो वो क्या है कि सारे लोग जो रहे वो इक्वल रहे, और वहीं पे पॉलिटिकल justice जो है तो वो आपको थोड़ा सा लिबर्टी के तरफ झलक दिखा रहा है कि हाँ आपके पास आजादी है, पॉलिटिकल justice से आपके पास आजादी है, आप अपने लीडर्स को चूज कर पाओ, आपके पास आजादी है कि आप खुद लीडर बन पाओ। ठीक, साथ ही साथ आप जैसे देखोगे तो जो सोशल justice वाला पार्ट है, और तो सोशल justice में किसकी झलक दिख रही है आपको? सामाजिक समानता से आपको क्या देखने को मिल रहा है कि भाईचारा बना रहे। सोशल justice जो है, सोशल justice जब होगा तो उससे एक भाईचारा बना रहेगा। तो social justice with fraternity, a just combination of all these four dimensions will help achieving justice in life. और जब ये एक चारों तरह के justice का कॉम्बिनेशन होगा, एक जस्ट कॉम्बिनेशन होगा, then we will be in a position to achieve justice in real life. तब न्याय सही मायने में मिलेगा। तो this was the story, this was the story about different dimensions of justice. I hope you people enjoyed it, आपको समझ में आ गया है। तो यहाँ पे Different Dimensions of Justice का ये जो एडिशनल टॉपिक था जो justice चैप्टर में था, ये कंप्लीट हुआ। अ, मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप सभी लोगों ने अपने एंड पे सिलेबस वाला पार्ट कंप्लीट कर लिया होगा। Again I am reiterating this, क्या कि मैं पूरा कंप्लीट करवा चुका हूं। All what you are required to do is to search and you will get the video lectures. Complete करो अपना सिलेबस अपने एंड पे, एडिशनल टॉपिक्स मैं दे ही रहा हूं। अ, इस बुक के कंप्लीट करके फिर आपको कॉन्स्टिट्यूशन इन इंडिया वाली बुक के भी मिल जाएंगे। तो सारे एडिशनल टॉपिक कंप्लीट कर लो, सिलेबस कंप्लीट कर लो, बचा क्या है फिर, फाइन। तो this was the story, will see you in the next video. अभी, अ, इंपॉर्टेंट चीज एक और जो है वो ये है कि मैं Unacademy Plus पर क्लास 9th और 10th पढ़ाता हूँ। 10th की मेरी क्लास होती है मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे। अभी जो मेरा बैच स्टार्ट हुआ है वो रिवीजन कोर्स स्टार्ट हुआ है हाफ ईयरली के लिए, अ, जिसमें, अ, एक एक क्लास में एक एक चैप्टर रिवाइज करते हैं। You can enroll in this course using the code DIGRAJ. Similarly for class 9th also the class, uh, the course for class 9th जो है तो वो भी अभी स्टार्ट हुआ 8 सितंबर से। और क्लासेस जो रहती हैं तो वो क्लासेस कितने बजे से रहती है? अ, 8:45 से रहती है 9th के लिए, और 10th के लिए रहती है 7 बजे से, एक घंटे की क्लास रहती है। दो तरह के Subscription होते हैं, प्लस और आइकॉनिक। प्लस और आइकॉनिक, प्लस में आपको live classes, weekly test, unlimited access, structured courses मिलता है। आइकॉनिक में आपको personal guidance, test analysis, expert guideline, study material, study planner, ये सारी चीजें मिलती है। फाइन, कोई कंफ्यूजन है तो you can call on this number. उसके बाद में अगली चीज क्या है कि if you are planning to take any Subscription on Unacademy, this is the right time. ठीक है, लिमिटेड पीरियड ऑफर है जहां पे आपको 10 नहीं 20% ऑफ मिल रहा है ऑन यूजिंग द कोड DIGRAJ। तो आप जो भी Subscription लेते हैं, जितने भी टाइम ड्यूरेशन का लेते हैं, you will get 20% off and you can save up to 20%। Fine, so this was the story, will see you in the next video. तब तक के लिए साइन ऑफ करता हूं, signing off with this, together we can, we will. Thank you, thank you very much.